कि वेलकमे डिशुशन अभी आप देख रहें मैथमेटिक्स से रहें राजय की कंसेप्ट ऑफ मैथमेटिक्स जहां मिलते हैं आपको मैथमेटिक्स और हाइयर मैथमेटिक्स रिलेट अनेक टाप का वीडियो और अभी हम डिसकस करने वाले हैं क्वाइट जुमेट्री टू- आपके पिछेरे लेक्स्टर में ही मैंने कुछ दिशन और यू का बदाया था और यह उपाईट्री और यह टीरों कंदल से एकस्पेन करेंगी अब जो देखेंगे कि क्या होता है काटिजिय बूरे बेरिटेव शन्कालीं और साथ साथ जरूर डिज्दार ταी कि आगर टेलिग्राम गूरूप में जवाइण नहीं कि वज़रूरु ज़रूरु जवाइर कर लें उसमें जरूरु ही o पहलते तके साथ क्वार्टिव दितत्री का त्यृत्यक करते तकि नस्या। राइट चलिए तो सबसे पेले देखते हैं काटीजन क्वाडिनेट क्या है इसके बारब पर डिसकस करते हैं तो देखें सबसे पेले एक फॉर्म निखाते ही काटीजन क्वाडिनेट का कि एकशिस जो जेटल लाइँ और वाई एकशिस जो अँठिकल लाइँ यहां पे लिएक Hybrid हैं कि इस एकशिस पे एक बेड़ीन का फॉर्म से ट्रें लाई वाई एकशिस राइट एका है त्सेश और वाई एकसिस और इसमें एक तर्म से ली हैं कि x-axis को बोलते और जेंटल लाइन और y-axis को बोलते वर्टिकल लाइन और इस्ते कुछ पॉइंट नहीं यहां पी मैंने पॉइंट लिया पी जो है x,y और पी पॉइंट को परपिर्डिकुलर एक जब खेँ पर पी एल जो कुछ डिसल्स है ओ टूंग है या इस दे टूंच प्राम पॉइंट सरुजा है जो मेरा कुछ डिस चेनषम प्ली सकते हैं ख घी ना डिटी कौिन का सटन कर सकते हैं और इसिके म में लाइन पी से खंट उसकते हैं कि जिस्टेंस देखा क्या एक से जाहाँ भी एक सुपा है यह एक एक और यह वी ही प्डूक्तव बनेगा ओ पोई पाइन्ट का हो एक और उसानी दिखा है तो इसका फार्म हम लीखते हैं और इसका प्रेडियों से किलो करते हैं ज्यादा बढ़िया है चलिए इसका कुछ टर्म में ने लिखा स्टेटमेंट देखेगा लिखा है इसको हर्जेंटल लाइंग बोर सकते हैं और इस पॉइंट का जो फॉर्म है उसी को बोलते हैं और इस पॉर्म में इस और टर्म में क्या शुण करना चारें जरे दिखेगा कि XO X' is called Xxy बोर सकते हैं या लिखते हैं XO X' is called X axis राइट YO Y' is called Y axis इसलिको बता है जिसमें इस पोई में जो मैंने आपके point माया है P lift P x,y v any point P x,y v any point मैंने एक point माया है जो x,y है और जो मैंने point माया और जो इसमें एधी है क्या कि कुछ distance मैंने मला है कि O to M conditions पर इतना होगा X P to M conditions Y राइट क्या कि O to M conditions X और P to M conditions Y राइट और फिर इसमें एक फॉर्म और है कि X जो Axis है उस फॉर्म को X Quadrant भी बोलते हैं और साथ साथ उसको अब सिसा भी बोलते हैं और Y Axis जो है उसको हम Y Quadrant भी बोल सकते हैं और उस फॉर्म को हम ओडिनेट भी बोल सकते हैं तो फ्रास हमें एक पॉयंट लिए X Axis का लिए फॉर्म है ये फॉर्म का बोल सकते हैं आप सिसा ये X Quadrant और Y का लिए फॉर्म है इसको Y Quadrant भी बोल सकते हैं is called X-quadint या फिर अब सीसा भी बोल सकते हैं X-quadint का जो फॉर्म है उसको हम बोल सकते हैं अब सीसा ठीक है और E-M P-M का जो फॉर्म दिख रहा है जो Y है P-M को लुट वाल इसको लुट वाल इसको सकते हैं ऐडिनेट ऑस ऐडेने यह हम से बताना शाहरा है कि एक सेक्षिस का फॉर्ण में आप सी 사थ इसको हम बोलते हैं हम हिंदी कोटी यह बॉज और तो अब सीसर यहात रखिए और ऑडिनेट यहात रहा रहा है एक सैक्सिस का फॉर्ण एक पॉइंट हम एक एक्जामपल से हम चलते ज़र दिख लिए एक एक्जामपल प्राम देते हैं तो ज्यादा हम वही है माले की पॉइंट है टू कॉमा थी तो यहां प्याओ पूछा जाए कि 2,3 है यह मेरा एक्स का फॉर्म है यह किया है यह का फॉर्म यह मेरा पॉइंट है और इस पॉइंट को हम पॉइंट का है इसका डिस्रेंज एक्स ही होगा क्योंकि आहां से आपके फॉर्म है तो यह हो जाए आज का टीजर क्वाइट का फॉर्म जो सामने दिख रहा है अब अब लिख क्वाइट और उलग क्वाइट इसको नूर करें उसको आगे मढ़ाते हैं नेक्स्ट और साथ-साथ इसमें एक यह जान रखना है कि यह से पॉइंट जिसका में निकेट कर सकते हैं एक्स कमा जिरों से और दो जो पॉइंट है फॉर में जिरों कमा दो कि लिए यह यह नोट कर लेकिए आगे गाले पोलर फोर्म का कंडिशन चलिए तो शेकर कोई सबसार फोलर पार्टने माटिस पुलर काल में इसके बारे निसक्स कर लेते हैं देखी फॉस्ट अफॉल एक इनिसियल लाइन राइट O to X is initial line इस लाइन के नाम के सब इनिसियल इनिसियल लाइन इनिसियल लाइन के लिए फॉर्म है और इहां भी O एक्स को बोल सकते हैं अब इसने हम एक और और करते हुए एक लाइन यहां से आथा कुछ गया तो जहिस बादें कुछ जो है एंगल बनाएगा यहां से जब यहां से यहां तक गया तो इस लाइन का नाम का पॉइंट देते ही और इसका जो है रेडियस घेक्टर हो सकते हैं इसका इंडिकेट हम आर से कर सकते हैं आर यहां पी रिख्णको आुट गृस्त रिफशिंर यह और दो देन बनाएगा ऑच्छ जिस आउंटल का नाम ठीकर देते ही इसको बोलजित सकते हम एक्ट्ड्रीश घेक्ट्रेंग old आंगल आइट इसको बोल सकते हैं यह क्ट्री मैंटनने थी अंडिकेश द्लस है और यहां पी पॉइंट करी कि एसलों को जो जो धिता पॉइंट ह्था उत्यायर्ण तो सामने दिख रहा है यह जो पॉइंट है और इसलों से आता और और ब्रीकर पॉइंट को हुआ हुआ है यहां यहां रहना है कि O X axis है जिसको इनिशियल लाइन कोड़ सकते हैं और यह दो O to P a distance इसको आप रडियस वेक्टर कोड़ सकते हैं इसका पॉइंट में नाम दिया है और कॉमा ठीटा जो एंगल मरा ठीटा है इसको नाम दिसको नाम दिसको रेक्टोरियल एंगल इसका पोसिए पॉइंट इसको दिख रहा है और यह तर्म है उपक्या करा है पोलर पॉइंट का फॉर्म होगा तो अब इसमें एक काम करते हैं इस लाइन को लिखते हैं क्या कि यह फिक्सपाइंट का फॉर्म है तो यह दो है कि the fixed line OX is called initial line, the fixed देखी, इसमेरी इभी बताया है क्या, the fixed line OX is called initial line and fixed point O is called pole, यानि fixed line जो दीखना है, मैंने भी बोला था, उस fixed line को मैं initial line बोलेंगे, और pole दो है, fixed point है, उसको मोलेंगे, pole, right, और फिर इसमें हम जो point माना है, r, theta, उसमें r जो है, vectorial angle है, और theta जो है, radius vector है, और theta जो है vectorial angle है, जहां लीदे देहें क्या, p, r, theta, जो है क्या है, r, theta का जो फॉर्म है, जिसमें से p कर दो फॉर्म लिख सकते हैं, p कर जो कहां पी, r कर फॉर्म है, और p equals to, o से p का distance मेरा क्या हो गया, r और angle, p, o, x, बराव मेरा क्या हो है, theta है, जिसको हम vectorial angle हो सकते हैं, एक लाइन में लिख सकते हैं, r is called radius vector, here, r is called radius vector, तो इसमें मेरा mean polar form का पहचानने का तरीका यह है, कि इस example से, एक object form में बताना यह चाह रहे हैं, कि अगर यहां पी 5 है, कि यह .5 हो गया, और यहां पी दिख रहा है, theta 30 है, यानि एक distance का form इंडिकेट किया, और एक angle का form इंडिकेट किया, वही form जो रहा है, मैं रहे हैं, polar form प्रक्टर का लाएगा, यानि इसका हम एक और example में इसके पहले, यह मैंने काड़ियर बता है, तो 2 और 3 के जाम पल लिया था, तो वह फ्रेश अलग दिख गया, लेकिन इसमें क्या है, कि एक angle भी दिखेगा, जैसे हम और भी दिख सकते, 7 दिख सकते हैं, तो अब बताई कि यह polar form है कि नहीं, हाँ यह polar form है कि आर मेरा क्या हो गया, आर मेरा हो गया 7 और ठीटा मेरा हो गया पाई वाई थी तो यह है तर्म जो खास्त और पर यह दिखता है कि यह polar form का condition है, तो यह polar form में एक fixed point और एक fixed state line का जो टर्म इंडिकेट करेगा, पोलर form यारी polar coordinate के ट्रम है, जिसमें से r जो है, radius vector है और हीटा जो है वेक्टोरियल आइगल जो मैंने सामें दीख रहा है example कि साथ, चलिए नोट कीजिए, अब ख्वासा हम बताते हैं यह तो रहा polar coordinate के लिए, इसके पहले मैंने Cartesian coordinate के लिए, और अब oblique coordinate के क्या है process इसके बार में डिसकस कर लेते हैं, इसको नोट कर लिए दाए, next, उबलिक coordinate का जो फॉर में, क्या है बलिक coordinate इसके क्वारेम, इसके बार में डिसकस कर लेते हैं, First of all, एक initial line, x axis in right, और initial line का जो फॉर्म है, ऑल इस फॉर्म से, एक जो है, के दिश्क इस टैबसे राइट इसको हम by असे कर सकते हैं जिघ को कि कने और इसका नाम में एक और पील्भ से पही का इसी का एक पेल्ल लायन कें जैजा जाए इसकी एक पेलल ल्लाइन है तो कुछ नों कुछ तो इसका एंगल बनाया है जिसका हम एक ओमेगा नाम देती इसका नाश्चालेजिया है डबलू नहीं कि इसका ओमेगा अब यहां पर एक चीज़ तोचे कि मैंने इसके पहले मैंने दो क्वाइलिट प्लार्णिक और कार्टीज और जिसमें पोलर क्वाइट में मैंने क्या है इनिस्टियाल लाइट square लेकिन और काडिजर में क्या है लेकिन फार दिफरेंस क्या है कि यहां बाइट किर्षिय दिख राएं इसी के पहला लाइन की जना है और इसका एक parallel line जो सामधिक रहा है और यहां कि एक point बनेगा जिस point का नाम दे दिया एक सोर वारी तो यहां पी एक form है polar coordinate का एक पी point पे एक सोर वाई और एक angle क्या है omega तो इस form में अगर रहेगा तो उसी ël कॉलर कॉलत ही right यानी इस फॉर में कुछ नाव बनाया होगा जिसका नाम एक सबस्कर को पर होगा और यह चम एक पर जिएए है जो को जी दोता है changing अब्लिक क्वाइट का लेट P x, y, v any point in the plane, let o x and o y be fixed line in the plane and angle x, o y equal to omega not equal to 90, जो angle बन रहा है, वो मैंना 90 डिग्रीक बरावर नहीं होना चाहिए, यानि जो भी angle है, वो 90 डिग्रीक बरावर नहीं होना चाहिए, यानि जो भी angle है, वो 90 डिग्रीक बरावर नहीं होना चाहिए, और सुनिगा, then the point of the point T x mobile is called oblique point, right, यानि इसमें हम एक example के तॉर मैं बताना यह चाहरा है, कि यह form में एक point बानुद रहे है, एक point जिसका प्रोशेक ने 2, अचल रहे है, और एक angle का form रहे है, जो भी रहे, चाहिए 60 डिदा यह जो भी रहे, इसको हम omega भी होर सकते हैं, या फ बदोर टर्म दीखे, तो समझे है कि oblique coordinate का यह form है, इसके पहले में एक polar coordinate, जिसमें में एक distance और एक point एक क्या रहेगा, एक angle रहेगा, तो क्या polar coordinate, इसके पहले मैंने क्या, Cartesian coordinate, जो सिर्फ क्या एक सर्भाई का form में रहेगा, और oblique coordinate जो point भी रहेगा, और एक angle भी रहेगा, तो यह है oblique coordinate का term, अब त्वास हम relation बताते हैं कि Cartesian coordinate और polar coordinate में क्या relation उसके बार, चली, तो नूट क्या है, इसके बाद विसे सागे, नेक्स्ट, चली, तो आज मेरे discuss क्या है, क्या क्या, की Cartesian coordinate क्या है, उसका इसका form होता है, और second, मेरे dir십कस क्या है, polar coordinate क्या है, और क्या उसका form होता है, और mixture attendant है, और कैसे उसका form है, यह में, तीरों क्या है क्या इसकस क्या है, जो साम सब्ने detailed से explain करते हुए, और इसके नेक्स वीडियो में कार्टीजन और पोलर क्या है रिलेशन इसके बारे में डिसकस करेंगे जबतक के लिए आप लोग सही विद्या की इस क्वाइट जिमेक्ट्री को अच्छा से इसको पढ़ लेंगे नोड कर लेंगे ताकि किसी परकार का कोई डॉट ना रह सके और नेक्ट वीडियो में बताने वाले हैं क्या रिलेशन इसके बारे में इसके बारे में जबतक के लिए आप लोग खुश रहे स्वस्त रहे और मस्त रहे पहिते रहे हैं क्वाइट जोएक्टे का बेहतरीर कॉंसेप्ट और बेहतरीर क्योरी के साथ और जो बित्या थी टिल्ग्राम लूप में ज्वाइन नहीं कि और ज़रूर ज्वाइन की लिए उसमें बहुत सारे कोस्तन भी मिलेंगी